नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा औषधि नुस्खा बताने वाले हैं जो आपके आंतों में जमे हुए कब्जे को दूर कर देगा और सालों पुरानी बवासीर ठीक करेगा। जिनको अंदरूनी और बाहरी बवासीर है और मस्सी में सूजन रहती है तो उसमें लाभकारी है। तो आज मैं बताऊंगा कि इस दिव्य नुस्खे को कैसे बनाना है और इसको बनाने के लिए किन किन जड़ी बूटियों की ज़रूरत पड़ने वाली है और इसका सेवन कैसे करना है, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, सब कुछ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। नमस्कार दोस्तों, अगर आप इन कैप्सूल का बस 30 से 40 दिन सेवन कर लेते हैं तो सालों पुरानी आंतों में चिपका हुआ मल ठीक कर देगा, आंतों में जमी गंदगी को बाहर करेगा, पेट की गर्मी को शांत करेगा, पाइल्स की समस्या को दूर करेगा, अंदरूनी और बाहरी बवासीर ठीक हो जाएगी, मस्से में दर्द, तेज रक्तस्राव और मस्से की सूजन भी दूर कर देगा। तो आइए जान लेते हैं ये जो दिव्य नुस्खा है ना, इस नुस्खे को कैसे बनाना है और इसको बनाने के लिए किन किन जड़ी बूटियों की आवश्यकता पड़ने वाली है। देखिए दोस्तों, आप घर पर आसानी से इसको बना सकते हैं और फ़ायदा उठा सकते हैं। इसमें प्रयोग की गई सभी जड़ी बूटियां पंसारी की यहाँ से आराम से मिल जाएंगी। तो आपको किन किन औषधियों को लेना है, उसमें से जमीकंद जिसे सूरण कहते हैं, इसमें नागरमोथा हमने ऐड किया है, ग्रंथपर्णी इसमें हमने ऐड की है, आंवला भी हमने इसमें ऐड किया है, मुलेठी हमने इसमें ली है, निशौत बायविडंग के जो बीज होते हैं वो इसमें ऐड की है, काली मिर्च भी हमने इसमें ऐड किया है, साथ में जीरा सफ़ेद, दो तीन प्रकार का जीरा होता है लेकिन सफ़ेद जीरा बहुत अच्छा हमने यहाँ पर ऐड किया है। और इसमें अंतिम जो औषधि है ना वो हमने ऐड की है अजवाइन देसी। तो आइए जान लेते हैं इन औषधियों की मात्रा किन किन मात्रा में हमने इसको ऐड किया है और इसे कैसे बनाना है। तो देखिए, जो जमी का अंदर सूरण है ना, वो आपको इस नुस्खे में लेना है सौ ग्राम और नागरमोथा की जड़ें जो हैं आपको इस नुस्खे में ऐड करनी है पचास ग्राम। ग्रंथपर्णी का सूखा हुआ पंचांग आपको लेना है बीस ग्राम। आंवला सूखा इस नुस्खे में ऐड करना है आपको सौ ग्राम और मुलेठी की लकड़ी इस नुस्खे में आपको ऐड करनी है पचास ग्राम। निसौत सफ़ेद की जो जड़ें हैं लेनी है सौ ग्राम। बाइवडिंग के बीज आपको लेने हैं बीस ग्राम। काली मिर्च आपको इसमें ऐड करनी है दस ग्राम। जीरा सफ़ेद आपको इसमें ऐड करनी है बीस ग्राम और अजवाइन इस नुस्खे में आपको ऐड करनी है तीस ग्राम। सभी को जड़ी बूटियों को खरल में डाल करके इतना कूट लो कि महीन से महीन चूरन हो जाए। फिर इस चूरन को एक कपड़े में डालो और कपड़े में डाल करके कपड़छन कर लो। कुछ इस तरीक़ा से कपड़छन किया हुआ चूरन महीन हो जाएगा। फिर खाली कैप्सूल लीजिए और खाली कैप्सूलों को खोल खोल करके इनमें चूरन भरिए और ढक्कन को लगा लगा करके बस तैयार कर लीजिए। जब सभी चूरन भर जाए और आपके कैप्सूल तैयार हो जाए तो इसे एक डिब्बे में बंद करके रखिए ताकि इसमें नमी ना लगे और ये जल्दी ख़राब भी ना हो और इसे आप आराम से प्रयोग कर सकते हैं। अब आइए जान लेते हैं इन कैप्सूल का सेवन करने से कौन-कौन फ़ायदे मिलने वाले हैं। तो इस औषधि कैप्सूल का रोज़ाना लगातार सेवन करने से आंतों में जमा गंदगी हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाती है या साफ हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका पेट साफ नहीं होता और आंतों में भारीपन रहता है, कब्ज भी बहुत बनती है और बवासीर भी हो गई है, मस्से हमेशा सूजे हुए रहते हैं और तेज रक्तस्राव भी होता है, दर्द भी होता है, तो ये आयुर्वेदिक कैप्सूल बहुत लाभकारी हैं। तो इसे सेवन करने का तरीका जान लीजिए दोस्तों। आपको खाना खाने के एक घंटे बाद सुबह दो कैप्सूल लेना और इसको सेवन करना है। ऊपर से पानी अथवा छाछ का प्रयोग करिए। यही क्रिया शाम को भी दोहरानी है। इसको खाना खाने के एक घंटे बाद शाम को भी दो कैप्सूल यूज करना और ऊपर से आप पानी का सेवन कर सकते हैं। इसका कुछ दिन लगातार करेंगे तो आपका पेट एकदम साफ रहेगा, कब्ज कभी नहीं होगी, आंतें मजबूत होंगी और साथ ही साथ आपकी पाइल्स की समस्या, मस्से में सूजन, दर्द, जलन सब खत्म हो जाएगा। तो ये छोटी सी जानकारी, वीडियो अगर अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।